तो जैहिं साथियों स्वागत है एक बाद फिर से आज सभी का आपके अपने परिवार छोटा ट्रेडर में तो दोस्तो हर रोज की तरह आज भी हम निप्टी 50 की कम्प्लीट इलसेज वीडियो आप सभी के बीच लाएं हैं जिसमें ऑप्सन चैन्ड डेटा का बाइंग प्रे आपको रेट सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब करने के बाद में बिल आइकन को प्रेस करके आल पे क्लिक कर दीजेगा ताकि हमारे दोरा किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुँचे और आप उसका लाव उठा सके दोस् लेवल्स की एक को रेशे आपको कहीं नहीं मिल पाएगी इस चीज को मैं प्रूव भी करूँगा और आपको आपसे वादा भी करता हूँ कि अगर आप चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लिया है बिल आइकन को भी प्रेस कर लिया है तो निश्चित तोर पे आप जोइन कर लेते हैं और तमाम सारा इंवेस्टमेंट वो उसी में कर देते हैं और उससे कोई लाफ नहीं मिलने वाला होता है दोस्तों मैं यहां पर आप सभी को सिंपल एक चीज बताना चाहता हूँ यह हमारी जो निफ्टी विप्टी का हमने जो चार्ट ओपन कर रखा यह उसमें सिंपल हमने बताया था कि मार्केट जो है 16,280 से ले करके 16,160 के लेवल में रहने वाली है यह तो मैं पहले बताया था और उसके पहले जो यह मार्केट चली हुए यह मैंने यह भी बता दिया था तो इस प्रकार से आप हमारी एकोरेशी का अंदाजा लगा सकते हैं ह निफ्टी में और 40-50 प्रकार सकते हैं बैंक निफ्टी में लेकिन आप सभी का असिरवाद है बाबा जी की कृपाद रिष्ट बनी हुई है तो यहां पर मैं आप सभी के लिए वीडियो जो प्रोवाइड कराता हूं लगभग उसी रेंजेज में मार्केट चलती है और यह कैसे चलती ही यह हमारा previous जो कुछ भी थोड़ा है या ज्यादा है कम ज्यादा experience से अनुभव है वो मैं include करता हूं साथ ही साथ इसमें में तमाम सारी technical analysis जैसे support and resistance, price action या और तमाम सारी strategies जो है मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूं इस वीडियो में नहीं अन्य कई वीड reading में महारत हासिल कर सकते हैं तो अभी मैं आपको बता दूं कि अभी तो यह सुरुआत है अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं एक बार मेरे साथ जुड़के रहके देखे सीखे और समझे कोई चीज नहीं समझ में आती है तो मैं तो आपको बताता हूं कि आप अगर देखेंगे तो अधर्वाइज वीडियो को इस्किप करेंगे तो ये भी इसकिप हो जाएगी हो सकता है मैंने अ पहले ही आपको यह लिंक प्रवाइट करा दी हो वीडियो स्टार्टिंग में ही तो वीडियो को एक बार पुनह देख लीजेगा अगर आप यह सबसे पहले मैं यह जो ब्ली लाइन से इनको मैं हटा देता हूं सबसे सिंपल आप अगर ज्यादा प्रूफ देखना चाहते हैं अभी प्रूफ लेना चाहते हैं तो प्लेलीस हमने बना के रखी है वहां पर हमारी लास्ट वीडियो देखेंगे उसके बाद देखेंगे कि किस प्रकार से मार्केट चली हुई है उन्ही रेंज में चली है या फिर नहीं रहती है तो हमारी चैनल पर बने रहेगा अथर्वाइस लेफ्ट मार दीजेगा मुझे किसी प्रकार की कोई आपत्य नहीं है मैं यहां पे क्योंकि मैं आप सभी को एगर सिखाने का प्रयाश क जाएगी इसलिए मैं आपको step by step चीज़े समझाने का प्रयास करूंगा लेकिन यहां पर मैं support resistance को आप सभी को कहूंगा कि जाएंगी live market में लेकिन आप वहां पर एकदम निहत्था मैसूस करेंगे या फिर कोई अगर position बनाते हैं तो उसमें आप अगर loss कर लेते हैं तो आपको बड़ी ही ग्लानी का सामना करना पड़ता होगा या फिर बड़ा ही दुख आपको होता होगा जैसा कि सभी को होता है कि सब कुछ जानते हुए भी loss हम कर देते हैं तो यह भी एक बहुत बड़ा fact हो जाता है यह भी एक बहुत बड़ा point हो जाता है जिन पॉइंट को आप सभी के बीच में मैं बीच-बीच में discuss किया करता हूं वीडियो में क्या बताना क्या नहीं बताना मैं पहले से कुछ भी न बाना paralysis करने बाद में आप सभी को यह वीडियो बनाता हूं तो अगर मैं आप सभी के लिए 1.5-2,5-10 की मिट की वीडियो बनाते हैं तो इस 5-10 मिट की वीडियो को अगर आप complete नहीं देखते हैं तो यह जरूर कही ना कहीं हैं आप मेरे साथ अन्याय कर रहे हैं मुझे स्किप करके वीडियो को लेवल सी नोट कर लेते हैं इस चीज के मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ता है फर्क आपको पढ़ना चाहिए कि जो बीच बीच में अगर कोई में में पॉइंट बता जाता हूं आप सभी को उस चीज से आप वनचित रह जाते हैं या फिर उस चीज को आप नहीं जान पाते हैं तो यह भी आप सभी के लिए बहुत बड़ी चीज है खैर यहां पर हमने जो लाइन जा की हुई है सबसे पहने माप आप आप सभी को एक चीज बताना चाहते हैं मैंने जो पिछले वीडियो में बताया था कि आप 16,400 जाएगी निफ्टी फिफ्टी तो एक तो यह पॉइंट बन जाता है कि अभी 16,400 नहीं गई है तो क्या जा सकती है बिल्कुल जा सकती है अगर मार्केट कल मार्केट कल यह मैंने जो लाइन जाकी हुई है साफ साफ आप आप नौट कर सकते हैं यहां पे कल मीन्स आ 1260 का लेवल देखने को मिलसकता है क्या लेवल देखने को मिल सकता है 16,400 को क्योंकि यहां तक हमने टार्गेट दिया हुआ था और यहां तक अभी मार्केट आई है तो जाहिरती बात है कि इस लेवल को टच कर सकती है हलाकि हमने जो रेंज बताई थी उस रेंज में चली है लेकिन फर्स रेंज में ही चली है सिकंड रेंज जो हमने बताई थी सिकंड रेंज में आई नहीं है तो क्या यह मंडे को सेकंड रेंज में आएगी या फिर आपको 16,400 का लेवल देखने को मिलेगा जरूर मिलेगा अगर 50,50, 16,230 के उपर open होती है या फिर opening कराती है तो आपको ये लेवल जरूर देखने को मिलेगा Monday को चुकि यहाँ पर interday की लेवल हम आप सभी को provide कराते हैं Tuesday को क्या होता है या फिर इस week क्या होता ये मुझे नहीं पता लेकिन Monday को क्या होगा ये मैं definitely कह सकता हूँ और आप सभी के वीच एकदम विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि मैं आज जो बता रहा हूँ वो जरूर Monday को होने वाला है या फिर होगा तो यहाँ पे एक चीज तो आई होप आप सभी लोग समझ गया होंगे कि अगर मार्केट जो है गयप आप ओपनिंग कराती है 16,230 के ऊपर चली जाती है और इस लेवल पर थोड़ी देर सस्टेन रहती है या उपर की ओर जाती है तो आपको 16,400 का लेवल देखने को मिलेगा ही मिलेगा ये चीज़ आप नोड कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर चुकि हमने सपोर्ट रेजिस्टन्स जीसे पता है तो बैक में हमने जा के देखा है कई सारे टाइम फ्रेंस पे तो वहाँ पर एक सपोर्ट देखने को मिलेगा है का ये तो मार्केट जो है 16,330 के ऊपर जाती है तो 320 से वापस भी आ सकती है वापस आने कबाद फिर से जा सकती है तो चुकि दो-तीन बार में ये रेजिस्टन्स ब्रेक होता है तो market जो हो सकता है कि 12 से 1 बजे तक या फिर 2 बजे तक ही इसी range में घूमा करें उसके बाद 2 बजे के बाद या फिर डेल बजे के बाद यहां से इस resistance को break करती है तो उपर क्यों जाए एक तो यह point बन जाता है लेकिन इस resistance पे आप सभी को अपना order modify कर लेना है या फिर अपनी strategy जी modify कर लेनी है क्योंकि यहां पर 16,320 की जो resistance है यहां पर एक बहुत बड़ा resistance और support का काम करेगी 16,400 पहुचने के लिए तो अगर simple वहां समय बात करें तो 16,230 से ले करके 320 तक ही फास्टेंज बन जाती है उसके बास second range हमारी यह 16,400 की बन जाती है अगर अपसाइड की बा देखने वाली है मंडे को 16,400 तक जा सकती है इसमें को संदे वाली बात नहीं है लेकिन यहां पर चुकि हमने देखा है वो हो सकता है कि इतनी टेक्निकल या फिर complicated words मैं इसलिए भी नहीं प्रयोग करता हूं कि आप कहीं confused न हो जाए चुकि मुझे यहां से market जो है डाउन कि अगर हम बात करें तो यहां पर जो 16,100 का लेवल हमने जो यहां पर दिया हुआ है इस लाइन को हम थोड़ा सा रेट कर दिये दे रहे हैं यहां पर 16,100 का यह मैं नोट कर देता हूं 16,100 का लेवल अगर डाउन साइड में आता है यहां पर यहां फिर market जो है 16,230 के नीचे चली आती है जो हमने यह लेवल बताया हुआ है यह लेवल इसके नीचे अगर चली आती है तो आपको यहां पर एक सपोर्ट देखने मिलेगा 16,100 का यह लेवल हमने जो बताया 16,100 का यह सपोर्ट देखनी को मिल सकता है आपको और इस सपोर्ट से आने के बाद में फिर फिर उपर क्यूर जा सकती है एक ये भी कंडिशन बनती है या फिर 16,100 के लेवल को ब्रेक कर देती है निफ्टी 50 यहाँ पर तो तब चीजे समझें कि तब क्या होगी तब आपको डाउन साइट के मुवमेंट्स देखने को मिलेंगे इसमें कोई दो राय नहीं है लेकिन यहाँ पर हम आपको बताएं कि एकर 16,100 के लेवल को ब्रेक करती है तो आपको नीचे के साइट देखने को मिलेगा 15,940 का क्या देखने को मिलेगा 15,940 का यह लेवल आपको डाउन साइट में देखने को मिलेगा ही मिलेगा इसमें कोई द दूरा नहीं है लेकिन अभी मैंने पहले भी बताया और अभी फिर से बता दे रहा हूं कि यहां पर आप देख रहे हैं कि पिछले मिनट के टाइम फ्रेम पे तो एक यह सपोर्ट लेवल आपके लिए भी बहुत काम करेगा यानि कि आपको 16,000 पे एक तो साइक्लोजिकल टार्गेट्स हो जाता है यह 16,000 तो एक यह भी काम करता है तो चुकि सपोर्ट तो यहां ले रहा है अब आप कहेंगी सर यहां पे 16,000 और 20 पे सपोर्ट ले रहा है तो हम यहां पर क्यों नहीं लगाते हैं तो चुकि साइक्लोजिकल टार्गेट्स भी या फिर साइक्लोजिकल नंबर्स भी देखने होते हैं तो मैं यहां पे 16,000 का एक ले ले रहा हूं जिसे हम एक तगड़ा सपोर्ट मान सकते हैं बाइक 25,940 का है यहां पे इस सपोर्ट लेवल पे आप अपनी परिवर्टर कर सकते ही या फिर आप अपने आड़र नहीं पर एक इन्ट्री बनाई है तो एक बार यहां पर एक इसक्यूट कर दे आधर वाइस रहास कशीर नीचे आने लगती परिअ यहां तक बने रह सकते हैं उस मिलेगा 15,850 का ये लेवल आपको देखने को मिल सकता है इसमें कोई संदे वाली बात नहीं है इसके नीचे अगर जाती है तो मैं लाइब मार्केट में आपको बताऊंगा चुकि यहां पे हो सकता है कि मार्केट से 15,850 के नीचे भी आ जाए क्योंकि अगर 16,100 के लेवल को क्रास करेगी डाउन साइड में तो डाउन ट्रेंड शुरू हो जाएगा फिर ये जो हमने ये जो 4000 का लेवल बताया है उपर की साइड में फिर ये लेवल हमारा फेल हो जाएगा ये लेवल हमारा फेल हो जाएगा अगर 16,100 के नीचे जाती है तो फिर आपको नीचे के डाउन साइड के ट्रेंड देखने को मिलेंगे अभी अगर कोई चीज समझ में नहीं आई है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं अगर आप सभी लोग ब्रोक्रेट से परेशान है तो आप पेटिय मनी में अपना डिमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं इस टार्टिंग की हटेट से जय वह व 만들어 कोंना डेट ब्रोकेट र्मेट कर सकते हैं और उसके बाद भी ऐसा नहीं है यह बहुत जाद ब्रोक्रेश काटेगा आप गर्लोकेट काटता देजिक्स कर्योंपेट से लेकर के 40 रुपए तक का यह फिर 60 रुपए तक का भी काट लेता है तो इस हिसाब से काफी सस्ता यह पड़ जाता है तो description में लिंक है आप वहां से आप open कर सकते हैं पेटीम मनी में अपना प्रेशर और सेलिंग प्रेशर है उसकी वीडियो में यहां पर बना चुका हूं प्लेलिस में आपको मिल जाएगी मोबाइल से आप सिंपल तरीकेशन निकाल सकते हैं आप समझ में आ गई होंगी चैनल को अगर अभी वी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके प्रेश कर लिजेगा मिलते हैं नेक्श वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ कोई क्वेरी है तो कमेंट जरूर कीजेगा जैहिन दोस्तों जै भारत वंदे मातरम टेक केर बवाय आलफ यू